Hello students, welcome to Magnet Brains. This is Anamika Singh. कैसे हैं आप सभी? मैं आशा करती हूं कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे और हाजिर हो चुके होंगे इस प्यारे से सेशन में, इस प्यारी सी वीडियो में, जहां मैं आज लेकर आई हूं क्लास 9th का। भाई चैप्टर अच्छे से हो चुका है, सो चैप्टर के बीच में जितने भी क्वेश्चंस है उसे करना तो बनता ही है। सो मैं लेकर आई हूं आज आप सभी के लिए पाठ्यगत प्रश्न, यानी कि चैप्टर के बीच के क्वेश्चंस भी आज हम देखेंगे जो जो हमारी बुक में दिए गए हैं। सो class 9th में फिजिक्स का ग्रेविटेशन चैप्टर का पाठ्यगत आज हम डिस्कस करेंगे। सो हो जाइए तैयार। और वे स्टूडेंट्स जो न्यू हैं हमारे चैनल पर, सबसे पहले तो मैं आप सभी को हमारे चैनल की जानकारी दे देती हूँ, इन्फॉर्मेशन दे देती हूँ। सो बहुत ध्यान से सुनिएगा बेटा, यदि आप क्लास 6 से लेकर 12th में किसी भी क्लास में है, so Magnet Brains Hindi medium channel पर आप अपने सब्जेक्ट की क्लासेस अटेंड कर सकते हैं। किसी भी क्लास को देखने के लिए आपको कोई कोर्स बिल्कुल भी परचेस नहीं करना होगा और ना ही किसी तरह की कोई पेमेंट करनी होगी, क्योंकि मैग्नेट ब्रेन्स प्रोवाइड कराता है क्वालिटी एजुकेशन, वो भी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। इसी के साथ मैं आपको बताना चाहती हूँ कि हम 5 स्टेट बोर्ड्स कवर कराते हैं, जैसे UP board, Bihar board, MP board, Rajasthan board, Delhi board, और जितनी भी चीज़ें हम कवर कराते हैं वो सब होती है बिल्कुल अरेंज्ड फॉर्मेट में, जहां बेसिक से लेकर एडवांस लेवल हम लेकर चलते हैं एंड आपके सारे डाउट्स करते हैं सॉल्व। अब बात आती है कि मैं जो पढ़ा रही हूँ, है ना, इसके पहले जो मैंने चैप्टर्स पढ़ाए हैं, इस चैप्टर को पढ़ाया है, बायोलॉजी के चैप्टर हैं, फिजिक्स केमिस्ट्री के चैप्टर्स है, तो मैम इन सब के हमें नोट्स कहाँ से मिलेंगे? सो भाई नोट्स के लिंक आपको नीचे मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, और वहाँ से जाकर आप ये नोट्स, ई बुक बहुत ही अच्छे से डाउनलोड कर सकते हैं। और हमारा ना एक इंग्लिश मीडियम चैनल भी है, जैसे कुछ बच्चों के ना बेटा मैं कमेंट्स पढ़ती हूँ जहाँ बच्चे बोलते हैं कि मैम इंग्लिश में पढ़ाइए, मैम इंग्लिश में पढ़ाइए। सो बेटा आप इंग्लिश में बिल्कुल पढ़ सकते हो, क्योंकि हमारा इंग्लिश मीडियम चैनल अलग है और हिंदी मीडियम चैनल अलग है। सो अगर आप इंग्लिश में स्टडी करना चाहते हैं तो आपको जाना पड़ेगा हमारे इंग्लिश मीडियम वाले चैनल में, जहां केजी से लेकर क्लास 12 तक की क्लासेस वहां पर भी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिलती हैं। तो स्टार्ट करते हैं भाई पाठ्यगत प्रश्न को, और ये रहा आज का हमारा पहला क्वेश्चन। ये है हमारा फर्स्ट क्वेश्चन जो कि बोल रहा है गुरुत्वाकर्षण का सार्वत्रिक नियम क्या है। आपको याद है जब मैंने ग्रेविटेशन पढ़ाया था, गुरुत्वाकर्षण पढ़ाया था, और उसके पहले स्टार्टिंग कर रही थी, तो मैंने आपको बोला था कि भाई जो ग्रेविटेशन होता है, गुरुत्वाकर्षण, ये एक तरीके का क्या होता है, बल होता है, जहां एक ऑब्जेक्ट जो दूसरे ऑब्जेक्ट को अपनी तरफ क्या करता है, अट्रैक्ट यानी कि आकर्षित करता है। अब उसी में मैंने आपको गुरुत्वाकर्षण का सार्वत्रिक नियम भी पढ़ाया था, बिल्कुल पढ़ाया था। वहां मैंने आपको बताया था विश्व का प्रत्येक पिंड प्रत्येक अन्य पिंड को एक बल से आकर्षित करता है। क्या कहा है कि भाई आप पूरे विश्व की ही बात कर लो, मैं ऐसा नहीं बोल रही हूँ कि मेरे पास ये स्टाइलस है और ये अर्थ है तो अर्थ ही इस स्टाइलस को अपनी ओर अट्रैक्ट करेगी, नहीं। अगर मैं भी 3 मंजिल ऊपर खड़ी हूँ और अगर मैं वहां से जंप करती हूँ, जो कि मैं नहीं करूँगी लेकिन एक एग्जाम्पल के लिए, चाहे मैं वहां से कुछ फेंकती भी हूँ तो भी वो कहाँ गिरेगा, अर्थ की तरफ ही, क्योंकि हमारी अर्थ ने उसे क्या किया है बेटा, अट्रैक्ट किया है, आकर्षित किया है। ओके, अर्थ ने उसे अट्रैक्ट किया है, आकर्षित किया है। तो इसका मतलब ये थोड़ी ना कि केवल कुछ ही ऑब्जेक्ट नहीं, हमारे पूरे वर्ल्ड में, हमारे पूरे विश्व में बोला गया है क्या, प्रत्येक पिंड प्रत्येक अन्य पिंड को एक फोर्स या बल से क्या करता है, अट्रैक्ट, आकर्षित करता है, जो दोनों पिंडों के द्रव्यमानों के गुणनफल के समानुपाती तथा उनके बीच की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है। यह बल दोनों पिंडों को मिलाने वाली रेखा की दिशा में लगता है। मैम आप बात किसकी कर रहे हो? ये पूरी कहानी जो यहाँ थ्योरी के फॉर्मेट में आपको दिखाई दे रही है, जो आपको इस तरह से थ्योरी के रूप में दिखाई दे रही है, चलिए मैं आपको इसकी थोड़ी सी कहानी एक्सप्लेन करती हूँ। याद करिए मैंने आपको बताया था, क्या बताया था कि जो फोर्स होता है ना, पहली बात तो हमने जाना था कि एक ऑब्जेक्ट क्या करेगा, दूसरे ऑब्जेक्ट को अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगा, आकर्षित करेगा, और इसके लिए इनके बीच में क्या होगी, कोई ना कोई दूरी तो होगी ही होगी, ऑब्वियसली कोई ना कोई डिस्टेंस तो होगी ही होगी। अब उसको लेकर अगर मैं बात करूं तो भाई एक बात बताओ, हमने जाना था कि फोर्स जो है वो प्रोपोर्शनल होता है, समानुपाती होता है। भाई किस इनके द्वारा जो दोनों ऑब्जेक्ट है ना बेटा, जो दोनों वस्तु है ना, उनके मास के गुणनफल के, या फिर उन दोनों वस्तुओं के गुणनफल के, हम ऐसा बोल सकते हैं। अब देखो मैंने एक लाइन यहाँ पर लिखी थी ऊपर कि भाई दोनों पिंडों के द्रव्यमानों के गुणनफल के ये क्या होता है, समानुपाती। तो ठीक है भाई, हमने समानुपाती कर दिया। अब ध्यान से सुनना, इसे मैं क्या बता देती हूँ कि ये है हमारी इक्वेशन फर्स्ट। और फिर मैंने क्या बोला कि जो फोर्स होता है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है इनके द्वारा तय की गई दूरी के स्क्वायर के। ओके, तो हमने देख लिया था दोनों पिंडों के द्रव्यमानों के गुणनफल के समानुपाती तथा उनके बीच की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती ये होता है। अब हम एक काम करते हैं और वो काम ये है कि यहाँ पर एक रेखा खींचते हैं और हम लेते हैं यहाँ पर 1 एंड 2 दोनों को, जहां मैं आपसे क्या बोल सकती हूँ, ये हमारा M1, M2 और इनके द्वारा तय की गई दूरी का स्क्वायर। चलो, तो यही हमें बताया गया था, गुरुत्वाकर्षण का सार्वत्रिक नियम हमें यही बोलता है, जहां F हमारा क्या हो जाएगा बेटा, तो ये हमारा क्या होगा, बल हो जाएगा। कौन सा बल होगा, गुरुत्वाकर्षण बल होगा। वहीं हमारा M1 क्या हो जाएगा बेटा, सो ये हमारा होगा वस्तु A बोल दूं क्या मैं, वस्तु A का द्रव्यमान। चलो ऐसा बोल देती हूँ कि ये वस्तु A का द्रव्यमान है, क्लियर। और वस्तु A बोल दो या वस्तु 1 का द्रव्यमान, और ये M2 हमारा क्या होगा, सो फिर हम बोलेंगे कि ये है हमारे वस्तु B का द्रव्यमान, क्लियर। और सबसे लास्ट में ये D क्या है, A तथा बीच के द्वारा तय की गई दूरी, A तथा बीच के बीच की दूरी, A तथा B के, A तथा B के बीच की दूरी, A तथा B के बीच की दूरी। क्लियर? कोई कंफ्यूजन, कोई समस्या? चलिए, वेरी गुड, वेल डन। तो बस ये कहानी थी जो मुझे आपको एक्सप्लेन करनी थी। एंड ये था हमारा क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, गुरुत्वाकर्षण का बेटा सार्वत्रिक नियम देना था। कभी बाय चांस एग्जाम में आ जाए ना, ये पूरी कहानी लिख देना। इस कहानी का क्या मतलब है वो मैंने आपको अच्छे से एक्सप्लेन कर दिया, ये भी वहां पर लिख देना। Now next आते हैं अब हम हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ, जहां पर अब मैं आपको बताऊंगी पृथ्वी तथा उसकी सतह पर रखी किसी वस्तु के बीच लगने वाले गुरुत्वाकर्षण बल का परिमाण ज्ञात करने का आपको सूत्र यहां पर लिखना है। ठीक है, चलो अब मैं आपको ये बताती हूँ और अभी आपका काम और भी ज्यादा आसान हो जाएगा। क्यों हो जाएगा? क्योंकि ऑलरेडी इसका कॉन्सेप्ट जस्ट इसके पहले वाले में मैंने आपको बताया। तो हम यहाँ पर पढ़ते हैं चीजों को। पृथ्वी और उसकी सतह पर रखी किसी वस्तु के बीच लगने वाले गुरुत्वाकर्षण का आपको यहाँ पर परिमाण ज्ञात करने का सूत्र बताना है। यानी कि बेटा आप इसका क्या बताओगे, फॉर्मूला। चलो चलो जानते हैं। देखो एक बात बताओ, जैसे अर्थ है, ऑब्वियसली मैं खड़ी किस पर हूँ, अर्थ ही होगी, है ना। अब मैं डायरेक्ट अर्थ पर नहीं खड़ी हूँ, फ्लोर्स है यहाँ बहुत सारे, बट हाँ अब मुझे एक बात बताओ, जैसे ही मैं इस ऑब्जेक्ट को छोड़ूंगी कहाँ गिरेगा, ऑब्वियसली अर्थ की तरफ। अब मैं चाहे कितनी ही हाइट पर पहुंच जाऊं, कभी भी ऐसा नहीं हो सकता कि भाई ऑब्जेक्ट लेफ्ट में गिर रहा हो, राइट में गिर रहा हो, हमेशा नीचे के साइड ही गिरता है, क्योंकि अर्थ के साइड भी, अर्थ की तरफ से उसका, अर्थ भी अपनी तरफ से क्या लगाती है, एक फोर्स लगाती है, एक बल लगाती है, ताकि वो ऑब्जेक्ट को क्या कर सके, अट्रैक्ट यानी कि आकर्षित कर सके। तो सुनो, इसे आप पता है कैसे लिखोगे? पहले तो मैं एक अर्थ बनाती हूँ, ये है क्या भाई, अर्थ।
इसको मैं किससे डिनोट करूंगी बेटा? कैपिटल एम से। ओके, और अब यहाँ पर मैंने बनाया है एक लड़का, और इस लड़की का नाम क्या है भाई? सो इसका नाम है चीकू। और मैंने क्या देखा भाई, चीकू के हाथ में ना कोई ऑब्जेक्ट है, है ना, और इसे मैं ना स्मॉल एम से डिनोट करूंगी, ठीक है, समझ गए। ये कैपिटल एम और इसके हाथ में जो ऑब्जेक्ट है, फॉर एग्जांपल स्टोन हो गया, यानी कि पत्थर हो गया, तो इसके हाथ में जिसे मैंने स्मॉल एम से क्या किया है, डिनोट किया है, ये छोड़ेगा सीधे कहाँ गिरेगा भाई? जैसे ही ये ऑब्जेक्ट छोड़ेगा ना, ये ऑब्जेक्ट कहाँ गिरने वाला है? सीधे अर्थ की तरफ, अर्थ पर ही गिरेगा। और हम रहते कहाँ हैं? हम अर्थ के सरफेस में यहाँ पर रहते हैं। ओके, कोई कंफ्यूजन, कोई समस्या? चलिए कोई कंफ्यूजन नहीं है, कोई समस्या नहीं है। अब हम क्या करेंगे, तो अब हम ये करने वाले, हमने देखा यार एक स्टोन, एक पत्थर था, जैसे उसे छोड़ेंगे सीधे कहाँ गिरता है? अर्थ की तरफ, पृथ्वी की तरफ गिरता है। अब बात आती है कि मैम एक बात बताइए, आप हमें क्यों बता रहे हो? क्योंकि अभी हमने क्या देखा था बेटा, फोर्स जो है वो प्रोपोर्शनल होता है। क्यों हमें ये पता है ना कि एक ऑब्जेक्ट ही दूसरे ऑब्जेक्ट को क्या करता है बेटा, अपनी ओर अट्रैक्ट करता है। एक ऑब्जेक्ट ही दूसरे ऑब्जेक्ट को अपनी तरफ क्या करता है, ऑब्वियसली आकर्षित करता है। ठीक है, ये चीज हमें बहुत अच्छे से पता है। वैसे इसे बनाने की यहाँ जरूरत नहीं थी क्योंकि हमें पता है कि अर्थ क्या करेगी, इसे अपनी ओर अट्रैक्ट, आकर्षित करेगी। तो फोर्स जो है ना यहाँ पर प्रोपोर्शनल हो जाएगा किसके भाई, तो ये होगा m और इसका गुणनखंड कर लो और ये स्मॉल m और अपॉन में क्या होगा भैया, इस r का स्क्वायर हो जाएगा। ठीक है, हमने ये कहानी भी जान ली। और क्या कर सकते हैं मैम, तो ये तो अभी ऑलरेडी आप पढ़कर बैठे थे बेटा, इस प्रोपोर्शनल को हटाना पड़ेगा और किसी कांस्टेंट चीज से मल्टीप्लाई करना होगा। अब मैं किससे कर सकती हूँ, किससे कर सकती हूँ, तो सुनो, मैंने यहाँ पर मल्टीप्लाई कर दिया है कैपिटल जी से। किससे? कैपिटल जी से किया है। मैम ये कैपिटल जी क्या है? तो केवल कैपिटल ही नहीं, सारी चीजें मैं आपको बता देती हूँ। सबसे पहले ये हमारा गुरुत्वाकर्षण बल, यहाँ पर कौन सा बल काम करेगा? ऑब्वियसली गुरुत्वाकर्षण बल काम करेगा, यानी कि बेटा ग्रेविटेशनल फोर्स यहाँ पर लगेगा। पहली बात तो ये हो गई। दूसरी बात क्या हो गई कि हमारा यहाँ पर क्या है, कैपिटल एम है। ये पता है क्या है? ये है पृथ्वी का द्रव्यमान। पहले सब लिख देती हूँ, कैपिटल एम, स्मॉल एम और क्या है भैया, कैपिटल आर और क्या है, कैपिटल जी है। तो कैपिटल एम हमारा क्या होगा, तो ये है हमारा पृथ्वी का द्रव्यमान। क्लियर? कौन सा द्रव्यमान? पृथ्वी का द्रव्यमान। और वहीं स्मॉल m हमारा क्या होगा? ऑब्वियसली उस वस्तु का द्रव्यमान। फिर कैपिटल आर क्या होगा भैया? पृथ्वी की त्रिज्या। किसकी त्रिज्या बेटा? सो ये हो जाएगी पृथ्वी की त्रिज्या। एंड सबसे लास्ट में आइएगा कैपिटल जी क्या होगा? सो ये होगा सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण। क्लियर? गुरुत्वाकर्षण नियतांक होगा ये, यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट जिसे हम बोलते हैं। आपको पता है इसका मान भी होता है, और क्या होता है तो ध्यान से सुनेंगे, कैपिटल जी का मान होता है 6.67 मल्टीप्लाई क्या करेंगे 10 to the power -11 newton metre square upon में kg square. That's it. ये थी इसकी कहानी। जल्दी से लिख लो फटाफट से, आप इसे क्या कर लो नोट डाउन, ताकि मैं बढ़ सकूं आगे की तरफ। ठीक है। सो पृथ्वी तथा उसकी सतह पर रखी किसी वस्तु के बीच लगने वाला गुरुत्वाकर्षण बल का आपको परिमाण ज्ञात करने का सूत्र लिखना था, तो वो मैंने यहाँ पर लिख दिया। एक चीज और, यहाँ पर गुरुत्व के कारण त्वरण नहीं पूछा है, एक्सीलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी नहीं पूछी है। उन्होंने जो पूछा था, जिस ग्रेविटेशनल फोर्स के बारे में पूछा था फॉर्मूले को लेकर, वही चीज मैंने आपको यहाँ पर बताई है। अगले क्वेश्चन की तरफ आते हैं कि मैम ये फ्री फॉल क्या होता है, मैम ये मुक्त पतन किसे कहते हैं। तो क्वेश्चन तो यही है कि मुक्त पतन से आप क्या समझते हैं। तो बहुत ध्यान से सुनेंगे बेटा, ये जो मुक्त पतन होता है, इंग्लिश में से हम क्या बोलते हैं, फ्री फॉल। सो सिंपली मैं आपको बताऊं, ये जो कोई भी ऑब्जेक्ट है, जैसे हमें पूरी कहानी ग्रेविटेशनल फोर्स को लेकर बताने वाले व्यक्ति कौन थे, सो वो थे न्यूटन जी। न्यूटन जी ने ही हमें क्या बताया था, ग्रेविटेशनल फोर्स के बारे में बताया था, गुरुत्वाकर्षण बल के बारे में बताया था। अब बात यह है कि इन्हीं के सर पर क्या गिरा था, एक बार ये पेड़ के नीचे बैठे थे, इनके सर पर गिरा टपक से एप्पल, तो वहां से ही इन्होंने इस पूरी थ्योरी को दिया था। लेकिन कुछ सोचने वाली बात है कि अगर हम इसे डिफाइन करना चाहें फ्री फॉल को, तो कैसे कर सकते हैं। तो सुनो, पृथ्वी का जो गुरुत्वीय बल होता है ये वस्तु को अपनी ओर आकर्षित करता है, अट्रैक्ट करता है। जी हाँ, बिल्कुल सही कहा है। लेकिन कौन सा बल, तो यहाँ पर बोला जा रहा है कि भाई पृथ्वी का जो गुरुत्वीय बल होता है ये वस्तुओं को अपनी ओर अट्रैक्ट यानी आकर्षित करता है, और जब किसी वस्तु को एक निश्चित ऊंचाई से गिराया जाता है तो वह गुरुत्वाकर्षण बल के कारण पृथ्वी की सतह की ओर गिरने लगता है। वस्तु में इस प्रकार की गति को ही हम क्या बोलते हैं, मुक्त पतन यानी कि फ्री फॉल बोलते हैं, जो हमेशा अर्थ की तरफ ही गिरेगा।
अर्थ कभी इस पर नहीं गिर सकता है। जैसे आप अगर सोच रहे हो कि मैम आपके हाथ में ये जो स्टाइलस है, क्या ये स्टाइलस अर्थ को अपनी ओर अट्रैक्ट कर सकता है क्या? तो बेटा नहीं, ये फ्री फॉल नहीं हो सकता, क्योंकि दोनों के मास में, दोनों के द्रव्यमान में जमीन और आसमान का अंतर है। क्लियर? तो ये जो है ना स्टाइलस जो है, अर्थ इसे अपनी ओर अट्रैक्ट करेगा, ये अर्थ को अपनी ओर अट्रैक्ट नहीं कर सकता है। फ्री फॉल में जब भी कोई ऑब्जेक्ट होगा वो अर्थ की तरफ ही गिरेगा, बिल्कुल स्वतंत्र रूप से। तो हमने जाना पृथ्वी का गुरुत्वीय बल वस्तुओं को अपनी ओर आकर्षित करता है, बिल्कुल सही कहा है। और जब किसी वस्तु को एक निश्चित ऊंचाई से गिराया जाता है तो वह गुरुत्वाकर्षण बल के कारण पृथ्वी की सतह की ओर गिरने लगता है और वस्तु में इस प्रकार की गति को ही हम मुक्त पतन कहते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट आते हैं आगे की तरफ। और एक चीज और बताती हूँ, एक्चुअली जब कोई ऑब्जेक्ट अर्थ की तरफ गिरता है ना, मान लेते हैं कि भाई ये चीकू है, इसके हाथ में कोई ऑब्जेक्ट है, तो यहाँ पर ग्रेविटेशनल फोर्स 100% लग रहा है, लेकिन यहाँ पर गुरुत्व के कारण त्वरण हो रहा है, जिसके वजह से भी ये ऑब्जेक्ट गिर रहा है। यानी ये ऑब्जेक्ट गिर रहा है, यहाँ पर क्या होगा बेटा, एक्सीलरेशन यानी कि त्वरण होगा। किसके कारण होता है? ग्रेविटी के कारण होता है। एक्सीलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, गुरुत्व के कारण त्वरण जिसे हम बोलते हैं। आपको स्मॉल जी याद है, जहां पर क्या बताया था मैंने आपको कि किसी भी ऑब्जेक्ट को जब हम छोड़ते हैं और वो अर्थ की तरफ गिरता है, सो जी के मान में क्या होता है, परिवर्तन। कैपिटल जी के नहीं, स्मॉल जी के, क्योंकि कैपिटल जी तो सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण नियतांक है, यानी कि यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट है। स्मॉल जी नहीं होता है, कैपिटल जी का मान चेंज नहीं होगा, लेकिन स्मॉल जी हर एक कंडीशन में अपने मान को परिवर्तित करता है। फॉर एग्जाम्पल, अगर मैं इस ऑब्जेक्ट को ले रही हूँ अपने हाथ में, इसे ऊपर की तरफ फेंकूंगी तो जी के मान में चेंज होगा। इसे अगर मैंने बहुत ऊंचाई पर छोड़ा है, फिर बिल्कुल ऊंचाई पर पहुंचकर जी का मान चेंज हो जाएगा। जैसे ही मैं इसे छोड़ूंगी अर्थ की तरफ गिरेगा, जी का मान चेंज, अर्थ की गहराई में जी का मान चेंज, अर्थ के सेंटर में जी का मान चेंज। समझ पाए कि नहीं? तो ये थोड़ी सी कहानी इसके साथ मैंने और आपको बताई। नाउ गुरुत्वीय त्वरण ही अब आपका मिल गया है, तो अब जो भी पूरा एक्सप्लेन किया है वो सब यहाँ पर काम आएगा। तो गुरुत्वीय त्वरण से क्या समझते हैं आप? जब किसी या कोई वस्तु किसी निश्चित ऊंचाई से पृथ्वी की सतह पर स्वतंत्र रूप से गिरती है, बिल्कुल फ्रीली, तो इसके वेग में चेंज होता है, वेलोसिटी में परिवर्तन होता है, और वेग में कोई भी परिवर्तन वस्तु में त्वरण उत्पन्न करता है। भाई वेलोसिटी में चेंज यानी कि भाई वेलोसिटी में परिवर्तन, तो ऑब्वियसली वहां पर क्या होगा, एक्सेलरेशन होगा, और इसी को ही हम गुरुत्वीय त्वरण कहते हैं। इसे हम स्मॉल जी के द्वारा निर्दिष्ट करते हैं और इसका जो मान होता है वो 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर होता है। तो इस चैप्टर में एक चीज तो आपको अच्छे से क्लियर हो गई होगी कि भैया कैपिटल जी स्मॉल जी दोनों ही सेम नहीं है। बल्कि आप ABCD भी पढ़ोगे ना बेटा तो आपको पता चलेगा कि कैपिटल जी को अलग जगह यूज किया जाता है, स्मॉल जी को अलग। मतलब कैसे, जैसे कि कैपिटल जी का यूज कहाँ पर होगा, किसी भी वर्ड को अगर हम लिख रहे हैं तो स्टार्टिंग अगर जी से हो रही होगी तो वहां हम कैपिटल वर्ड का ही यूज करेंगे ना, स्मॉल से तो उसकी स्टार्टिंग नहीं करेंगे ना उस सेंटेंस की। कभी ऐसा हुआ है कि किसी सेंटेंस के बिल्कुल बीचों बीच आपको कैपिटल जी मिला? नहीं। तो जब उसमें डिफरेंस है तो यहाँ पर तो होगा, हाँ उसका वाला डिफरेंस नहीं है, यहाँ का डिफरेंस तो पूरा अलग है। क्यों? क्योंकि ये यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट है और एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी है। तो हमने क्या जाना, जब कोई वस्तु किसी निश्चित ऊंचाई से पृथ्वी की ओर भाई स्वतंत्र, पृथ्वी की सतह पर स्वतंत्र रूप से गिरती है तो इसके वेग में परिवर्तन होता है। ऑब्वियसली उसकी वेलोसिटी चेंज होगी ना भाई, और जब भी वेग में परिवर्तन होगा तो उसी को क्या बोलते हैं, त्वरण। वेलोसिटी में चेंज क्या होगा, तो त्वरण की तो परिभाषा है, समय के साथ वेग में परिवर्तन की दर ही क्या कहलाती है, त्वरण कहलाती है, है ना। और यही त्वरण क्या कहलाएगा, गुरुत्वीय त्वरण कहलाता है। इसे हम हमेशा स्मॉल जी से ही निर्दिष्ट करते हैं, जिसकी वैल्यू, जिसका मान 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर होता है। कितना होता है, 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर होता है। जल्दी से इसका भी स्क्रीनशॉट ले लो। ओके, और हाँ, ये जो स्मॉल जी का मान है, अभी मैंने जस्ट आपको बताया कि ये चेंज होता रहता है, ये कांस्टेंट नहीं होता है। इसको अगर मैं ऊपर फेंकूंगी तो घटेगा, बिल्कुल ऊंचाई पर जाएगा तो शून्य होगा, इसे नीचे छोड़ेंगे, ऐसे नीचे छोड़ेंगे, नीचे जाएगा तो जी का मान बढ़ेगा, अर्थ के गहराई में जाएगा तो जी का मान घटेगा, अर्थ के बिल्कुल सेंटर में जी का मान क्या हो जाएगा, शून्य। समझे कि नहीं समझे? चलो मैं इसे थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दूं ताकि आपको बेटा क्या रहे ध्यान। ये है हमारा अर्थ, मान लो कि अर्थ है, है ना, और हम इसके सरफेस पे रहते हैं, सतह पर रहते हैं। क्लियर? हमने क्या देखा कि भैया हम यहाँ पर खड़े हुए हैं और हमारे हाथ में क्या है, एक ऑब्जेक्ट है। क्लियर? हमारे हाथ में क्या है, एक ऑब्जेक्ट है। देखो सुनो, जब मैं इसे ऊंचाई पर लेके जाऊंगी तो जी का मान हमेशा ध्यान रखना घटेगा, बिल्कुल ऊंचाई पर जाएगा, बिल्कुल पीक पर। अरे यार अब इतना भी तेज थोड़ी ना तुम किसी ऑब्जेक्ट को फेंकोगे कि बिल्कुल वो हमारे जो है आसमान को हमारे बिल्कुल ग्रेविटेशनल फोर्स से ही, ग्रेविटेशनल एरिया से ही बाहर चला जाए, स्पेस में चला जाए। पॉसिबल है क्या? नहीं है, है ना, इतना फोर्स हम नहीं लगा सकते। तो स्मॉल जी, ये अगर मैं इसे फेंकती हूँ ना तो एक पॉइंट पर जाकर स्मॉल जी की वैल्यू जो है वो जीरो हो जाएगी, है ना। वहीं ये ऑब्जेक्ट नीचे की तरफ जाएगा तो जी का मान बढ़ेगा, अर्थ की गहराई में जाएगा तो जी का मान घटेगा, और अर्थ के सेंटर में इतने देखो इतने जी का मान क्या हो जाएगा, जीरो। ये सब हम ऑलरेडी देख चुके हैं, ठीक है। ओके, now next आते हैं, किसी वस्तु के द्रव्यमान तथा भार में क्या अंतर है। डिफरेंस तो है हर चीज में, हर चीज जो सेम दिखे, पहली बात तो सेम दिखती भी होगी तो कोई ना कोई अंतर होगा, है ना। ऐसा नहीं है कि जो चीज सेम दिख रही है, अब वो ऑब्जेक्ट को लेकर आप बोलो उसका नहीं बोल रही हूँ। जैसे कुछ चीज जैसे द्रव्यमान हो गया यानी कि भार हो गया, हमें लगता है दोनों एक ही चीजें, नहीं है भाई, दोनों में अच्छा खासा अंतर है। कैसे है तो सुनो, द्रव्यमान किसी वस्तु में विद्यमान पदार्थ की मात्रा होती है और द्रव्यमान से किसी वस्तु के जड़त्व की माप होती है। वहीं जो भार यानी कि जो वेट होता है ना बेटा, किसी वस्तु का भार वह बल है जिससे वस्तु केंद्र पृथ्वी के केंद्र की ओर क्या होती है, अट्रैक्ट यानी कि आकर्षित होती है। हमारा जो भार है ना, हमारा जो वेट है ना, वो अर्थ की तरफ क्या होता है, आकर्षित होता है। सो किसी वस्तु का भार यानी कि वेट एक ऐसा बल है, ये क्या है, एक तरीके का बल यानी कि फोर्स ही है, है ना। तभी तो हमने इसे क्या पढ़ा था भैया, mg पढ़ा था, जिससे वस्तु पृथ्वी के केंद्र की ओर क्या होती है, अट्रैक्ट यानी कि आकर्षित होती है। अब पहली बात तो यह अदिश राशि है भैया, यहाँ पर ना आपको दिशा की जरूरत नहीं होती है, केवल और केवल किसकी जरूरत होती है बेटा, परिमाण की जरूरत होती है। वही बात भार यानी कि वेट की आएगी तो ये एक सदिश राशि है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर क्या होता है, आपको परिमाण तो ऑब्वियसली चाहिए ही चाहिए होगा, लेकिन मैं इसी के साथ आपको बताना चाहती हूँ कि आपको दिशा भी चाहिए, क्योंकि जो भार है वो एक तरीके का बल है और बल कहाँ लगता है, पृथ्वी की ओर लगता है, नीचे की ओर लगता है। That means इसके लिए डायरेक्शन होनी चाहिए, और ये मैंने दोनों के में लिखवाया भी है प्रॉपर इसे, ठीक है। Now next आती है द्रव्यमान भैया एक अचर यानी कांस्टेंट राशि है, अर्थात इसका मान सभी जगह पर समान होता है। देखो द्रव्यमान जो होगा ना वो हर जगह पर समान होगा, बट भार एक चर राशि है, वेरिएबल है, अर्थात इसका मान एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाकर क्या होगा, चेंज होगा। देखो द्रव्यमान में परिवर्तन नहीं होगा, आप कहीं पर भी चले जाओ, लेकिन भार में परिवर्तन होगा, वेट में चेंज होता है, आप यहाँ रहो या कहीं पर भी रहो। इसका एसआई मात्रक किलोग्राम होता है, बिल्कुल सही बोला है कि जो द्रव्यमान है उसका एसआई मात्रक किलोग्राम होगा। और वही बात आती है बेटा वेट की, तो इसका एसआई मात्रक क्या होता है, न्यूटन। क्यों होता है न्यूटन? क्योंकि जो भार होता है वो क्या होता है, एक तरीके का बल ही है, और बल का एसआई मात्रक क्या होता है, न्यूटन। तो भैया इसका एसआई मात्रक भी क्या हो जाएगा, न्यूटन होगा। क्लियर? चलिए अब द्रव्यमान कभी भी शून्य नहीं हो सकता, ध्यान रखना, और भार का मान शून्य हो भी सकता है, जैसे कि पृथ्वी के केंद्र पर स्मॉल जी का मान क्या होता है, जीरो होता है। इसे सामान्यतः दंड तुला द्वारा मापा जाता है और इसे स्प्रिंग तुला के द्वारा मापा जाता है। तो इसके मेजरमेंट के बारे में भी बात चल गई। Now next आते हैं अब हम हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ, जो हमसे पूछ रहा है किसी वस्तु का चंद्रमा पर भार पृथ्वी पर इसके भार का 1/6 टाइम्स क्यों होता है। हमने ये चीज पढ़ा है, हमने ये चीज बहुत अच्छे से जाना था, भार वाले सेक्शन में मैंने ये आपको पढ़ाया था। तो ऐसा क्यों होता है, रीज़न तो होगा, हर चीज़ का रीज़न है। मैं आपको पढ़ा रही हूँ, आप मुझसे पढ़ रहे हो, खाना खाते हो, स्कूल जाते हो, ऑनलाइन क्लासेस लेते हो, दोस्तों के साथ खेलते हो, घर वालों से बात करते हो, सबकी कोई ना कोई कहानी तो है ही। वैसे ही इसकी भी कहानी है। और इसकी कहानी हमसे क्या बोलती है कि हम जानते हैं कि किसी वस्तु का भार जो है ना वो स्मॉल जी पर निर्भर करता है, बिल्कुल करता है। क्योंकि चंद्रमा का द्रव्यमान और त्रिज्या पृथ्वी के द्रव्यमान और त्रिज्या से ऑब्वियसली भाई क्या है, कम है। अगर मैं किसकी बात करती हूँ बेटा, चंद्रमा के द्रव्यमान की और इसकी त्रिज्या की, तो ये पृथ्वी के द्रव्यमान और इसकी त्रिज्या से कैसी होती है भैया, कम होती है, जिसके कारण क्या होता है, वे किसी वस्तु पर कम गुरुत्वाकर्षण बल लगाती है। इसके कारण क्या होता है कि वो किसी वस्तु पर कम गुरुत्वाकर्षण बल लगाती है, अर्थात चंद्रमा पर जी का मान बराबर होगा 1/6 टाइम्स, यानी कि 1/6 गुना किसके, पृथ्वी पर जी के मान के। और पृथ्वी पर जी का मान कितना होता है, तो वो होता है 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। ओके, अतः चंद्रमा किसी वस्तु पर 6 गुना कम गुरुत्वाकर्षण बल लगाता है, जिससे चंद्रमा पर किसी वस्तु का भार पृथ्वी पर उसके भार का 1/6 गुना हो जाता है, ये टाइम्स हो जाता है, सिंपल। तो ये थी इसकी कहानी। क्वेश्चन नंबर हमारा सेकंड, मतलब इस पेज का हमारा ये होता है डन। Now next आते हैं अब हम कि भाई एक पतली तथा मजबूत डोरी से बने पट्टे की सहायता से स्कूल बैग को उठाना कठिन होता है, क्यों? थोड़ा सा इमेजिन करो, हमारे बैग, जैसे स्कूल बैग है हमारा, उसकी जो पट्टी है वो बहुत पतली सी है और हमारा बैग कैसा है, बहुत भारी। आप थोड़ा सा इमेजिन करो कि आपके लिए कितना ज़्यादा डिफिकल्ट हो जाएगा इतना हैवी वेट, क्योंकि भाई क्लास में तो जैसे आप मान लो 9th class में हो अभी, तो भाई ये एग्जाम्पल तो बिल्कुल सूट कर जाएगा आपके ऊपर। आप क्लास 9th में हो, स्कूल जाते हो तो आपको सारे सब्जेक्ट लेके जाने होते होंगे ना भाई। देखो 6 क्लासेस तो मिनिमम आपकी लगती ही होंगी, मतलब 6 क्लासेस तो आप लेते होंगे, है ना। कुछ क्लासेस हम साइड कर देते हैं जो एडिशनल क्लासेस होती हैं। 5 to 6 classes तो चाहिए ही ताकि आपके सारे सब्जेक्ट्स कवर हों। अब आपको बुक्स लेकर जानी पड़ेंगी, कॉपीज़ लेकर जानी पड़ती होंगी, रफ कॉपीज़ लेकर जानी होती होंगी, आपका लंच बॉक्स या आपकी वाटर बॉटल है, एक ही बैग में जाना है। थोड़ा सा सोचो, अगर बैग की जो पट्टी है वो पतली होगी तो बैग का वेट कैसा है, ज़्यादा है। ज़्यादा होने के कारण भाई ऑब्वियसली वो हमारे लिए कठिनाई या डिफ़िकल्टी जो है वो प्रोवाइड कराएगा, हम परेशान हो जाएंगे भाई, यहाँ पे निशान तक भी बन सकता है। दूसरी चीज़ कि हम वो भार बर्दाश्त ही नहीं कर पाएंगे। तो एक पतली तथा मजबूत डोरी से बने पट्टे की सहायता से स्कूल बैग को उठाना कठिन होता है, क्यों? यदि स्कूल बैग का पट्टा पतली तथा मजबूत डोरी से बना होता है तो हाथ या फिर हमारे हाथ या फिर कंधे पर ज्यादा प्रेशर आएगा, अधिक बल लगता है, अधिक क्या आएगा, दाब आएगा, क्योंकि समान बल जो है वो कम क्षेत्रफल पर अधिक दाब लगाता है। उस पट्टी का क्षेत्रफल यहाँ पर कैसा होगा, कम होगा, सो प्रेशर कैसा लगेगा, ज़्यादा, जो हमारे लिए अच्छा नहीं होगा। ये मैंने आपको पढ़ाया है ऑलरेडी प्रेशर वाले सेक्शन में, प्रेशर कह रही हूँ, प्रणोद वाले सेक्शन में, दाब वाले सेक्शन में। तो दाब की अगर मैं बात करूं, प्रेशर, ये क्या होता है इसका फॉर्मूला, तो ये होता है हमें प्रणोद, जो कि एक तरीके का फोर्स यानी कि बल ही होता है, उसे उसके क्षेत्रफल यानी कि एरिया से भाग देने पर हम उसका क्या निकाल सकते हैं, प्रेशर यानी कि दाब निकाल सकते हैं। और दाब ज़्यादा कब होगा, जब हमने नोटिस किया है दाब अधिक कब लगता है, जब उसका एरिया कैसा होता है, कम होता है, क्षेत्रफल कैसा होता है, कम होता है।
है ना। हम क्या बोलेंगे, ये हमारा बल बैग का भार हो गया, डोरी के अनुप्रस्थ काट का यहाँ पर क्षेत्रफल हो गया, ऐसे भी हम इसे लिख सकते हैं। यहाँ डोरी पतली है इसलिए दाब कैसा लगेगा, ऑब्वियसली ज्यादा लगेगा, इवन इतना ज्यादा कि हम उस बैग के भार को बर्दाश्त भी नहीं कर पाएंगे। दूसरी चीज़ कि अगर हम फिर भी कोशिश करते हैं तो इस वाले सेक्शन में निशान भी आ सकता है, ठीक है। तो यही एक रीज़न होता है कि जो सूटकेस होता है उसके हत्थे भी चौड़े बनाए जाते हैं ताकि आसानी से उसे हम पकड़ सकें और फिर ट्रैवल कर सकें। इसी तरह से बैग के जो पट्टियां होती हैं वो भी कैसी होती हैं, जानबूझ के मोटी बनाई जाती हैं, ज़्यादा क्षेत्रफल लिया जाता है उसको लेकर, ठीक है। Now next आते हैं अगला, उत्प्लावकता से आप क्या समझते हैं। चलो भाई देखते हैं इसे अब हम। उत्प्लावकता एक तरीके से हमें बल का ही अनुभव कराती है। क्या आपने कभी सोचा है? अरे सोचा तो होगा ही। मैंने यहाँ पर एक कंटेनर लिया है, ठीक है। मैंने क्या लिया है भैया, एक कंटेनर लिया है और मैंने इसे क्या किया है, पानी से भर दिया है, ठीक है। मैंने लिया है कंटेनर और मैंने इसे पानी से क्या कर दिया है, भर दिया है, ठीक है। अब हमने क्या देखा कि यार कुछ कभी कभी ऐसा होता है बेटा कि कुछ ऑब्जेक्ट जो होते हैं अगर हम उसे पानी के अंदर डालते हैं तो वो सरफेस पर प्रॉपर ऐसे तैरने लगते हैं, कुछ इसमें थोड़े से ऐसे डूबे हुए से रहते हैं और कुछ तो बिल्कुल नीचे तक पहुंच जाते हैं। क्या आपने कभी सोचा है कि ये जो डूबा है और जो तैर रहा है वो कैसे ये चीज कर पा रहा है? अगर मैं इसकी भी बात करूं तो ये पानी में तैर कैसे रहा है, और वहीं एक ऑब्जेक्ट लूंगी तो भाई ये तो बिल्कुल नीचे तक चला गया। रीजन क्या है? पहली बात तो ये जो ऑब्जेक्ट है ना ये तैर इसलिए रहा है क्योंकि पानी और ये ऑब्जेक्ट किसका है ये भी मैटर करता है। मान लो मैंने एक ऐसी बॉल ली है जो अंदर से कैसी है, खोखली है, और ये मैंने प्रॉपर रबर की बॉल ली है, दोनों में डिफरेंस है ना, ये तो डूब जाएगी उस पानी में और ये तैर जाएगी उस पानी में। तो हमने क्या देखा कि ये तैर इसलिए भी रही है, क्यों? क्योंकि ये अंदर से कैसी थी, खोखली थी, खाली थी। दूसरी चीज़ कि इसको तैरने के लिए इसने मोटिवेट किया, तरल ने मोटिवेट किया, इसने अपने साइड से एक फोर्स दिया, इसने अपने साइड से एक बल दिया, और उस बल को हम क्या बोलते हैं, उत्प्लावन बल बोलते हैं। क्या बोलते हैं? उत्प्लावन बल। और वो उत्प्लावन बल पानी के साइड से लगता है, तरल की दिशा से लगता है, ठीक है। तो हमने देख लिया भाई पानी ने भी अपनी तरफ से एक बल दिया जो कि उत्प्लावन बल है, जिसके कारण वो ऑब्जेक्ट पानी में क्या कर रहा है भाई, तैर रहा है। ये कहानी समझ में आ गई। तो बस इसी को ही यहाँ पर बताया जा रहा है कि जब किसी पदार्थ को किसी तरल में पूर्ण या फिर आंशिक रूप से डुबोया जाता है तो उस पर ऊपर की दिशा में एक बल या प्रणोद लगता है, उसी को ही हम उत्प्लावकता कहते हैं। और ये बल कौन सा है, उत्प्लावन बल है, ठीक है।
चलो, पानी के सतह पर रखने पर कोई वस्तु तैरती या फिर डूबती है। बिल्कुल सही बोला है कि भाई पानी के सरफेस पर रखने पर या तो कोई ऑब्जेक्ट तैर जाएगा या तो फिर भाई वो उसमें डूब जाएगा। अब रीजन क्या है, क्योंकि पानी के घनत्व से कम घनत्व की वस्तुएं पानी की सतह पर तैरती हैं। जैसे इधर देखो, पहले तो इसको मिटा देते हैं, ठीक है। अब इसके होने के पीछे रीजन क्या है, क्योंकि इस ऑब्जेक्ट का घनत्व ऑब्वियसली कैसा होगा, पानी के घनत्व से कम घनत्व की वस्तु है, यानी इस वस्तु का घनत्व यानी इसकी जो डेंसिटी है वो ऑब्वियसली कैसी होगी, कम। किसकी तुलना में, पानी की तुलना में, यानी पानी का घनत्व कैसा हो गया इसकी तुलना में, ज्यादा हो गया, ठीक है। तो हमने क्या देखा कि पानी के घनत्व से कम घनत्व की वस्तुएं ही पानी के सरफेस पर क्या करती हैं, तैरती हैं। मैंने कैसी बॉल आपको बताई है बेटा, जो अंदर से कैसी है, खोखली है, खाली है, ठीक है ना। जैसे कोई प्लास्टिक की बॉल हम ले सकते हैं। और हमने क्या देखा, पानी के घनत्व से अधिक घनत्व की वस्तुएं पानी में डूब जाती हैं। फॉर एग्जाम्पल इस ऑब्जेक्ट की अगर मैं बात करती हूँ तो इस ऑब्जेक्ट या वस्तु का जो घनत्व है वो ऑब्वियसली कैसा होगा, ज्यादा होगा। किसके घनत्व से, पानी के घनत्व से, यानी इसकी तुलना में पानी का घनत्व कैसा होगा बेटा, कम। क्यों होगा, क्योंकि इसका घनत्व कैसा है, ज्यादा, तो ये इसमें डूब जाएगी। तो ये कहानी है, इसे और बना भी लेना, लिख भी लेना अपने लिए कि पानी की सतह पर रखने पर वस्तु तैरती भी है और डूबती भी है, दोनों के पीछे रीजन तो है। तो क्या रीजन है वो हमने यहाँ पर जान लिया। Now next आते हैं एक तुला, जिसे हम क्या बोलेंगे भाई, वेटिंग मशीन बोलेंगे। तो एक तुला पर आप अपना द्रव्यमान 42 किलोग्राम नोट करते हैं। क्या आपका द्रव्यमान 42 किलोग्राम से अधिक है या फिर कम है? तो सुनो, हम किसी वस्तु का द्रव्यमान वायु में मापते हैं, अतः वायु की उत्प्लावकता के कारण तुला का जो पाठ्यांक है वो सदैव ही वस्तु के वास्तविक द्रव्यमान से कम ही होता है, और इसी कारण हमारा वास्तविक द्रव्यमान 42 किलोग्राम से क्या हो जाएगा, ज्यादा हो जाएगा, अधिक हो जाएगा। तो ये एक इसके पीछे क्या है, रीजन है कि एक तुला पर आप अपना द्रव्यमान 42 किलोग्राम नोट करते हैं कि आपका द्रव्यमान 42 किलोग्राम से अधिक है या फिर कम है। तो हमने बता दिया कि हमारा कैसा होगा, कुछ अधिक होगा। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आपके पास एक रुई का बोरा है और एक लोहे की क्या है, छड़ है। कहानी को ध्यान से सुनेंगे। एक रुई का बोरा है और आपके पास एक लोहे की छड़ है। तुला पर मापने पर दोनों ही 100 किलोग्राम द्रव्यमान दर्शाते हैं, यानी दोनों का मास कैसा है, इक्वल है, समान। चाहे मैं इस बोरे की बात करूं, है ना, ये रुई का बोरा है, ठीक है, ये रुई का बोरा है, और हमने क्या देखा कि ये क्या है भैया, लोहे की छड़ है बेटा।
ठीक है, ये क्या हो जाएगी? सो ये हो जाएगी लोहे की छड़, ठीक है, ये होगी लोहे की छड़, ठीक है। अब हमने क्या देखा कि दोनों का जो मास है यानी कि जो द्रव्यमान है बेटा वो सेम ही तो है। अरे भाई 100 kg ही तो है, ये भी 100 kg and इसका मास भी क्या हो जाएगा बेटा 100 kg। कोई कंफ्यूजन, कोई समस्या? वास्तविकता में क्या है, दोनों का मास भले ही सेम है लेकिन एक्चुअल में रियलिटी में एक जो है ना वो दूसरे से बेटा भारी है। क्या बोला है कि एक दूसरे से भारी है। क्या बता सकते हैं कि कौन सी भारी है और रीजन क्या है उसके भारी होने पे? तो जहां तक मुझे लगता है कि ये क्वेश्चन अगर आप लोगों से पूछा जाए तो आप सबका एक ही आंसर आएगा, मैम लोहे की जो छड़ है ना वही होगी भारी, है ना। यही बोलोगे ना कि मैम लोहे की छड़ है ना वही होगी भारी, पर मैं आपको बता दूं नहीं, यहाँ पर जो रुई का जो बोरा है ना वो भारी होगा। ये कैसा होगा बेटा? भारी। इसके पीछे रीजन है भाई, चूंकि रुई के बोरे का आयतन अधिक होगा, इसकी वॉल्यूम कैसी है, ज्यादा है, इसीलिए रुई के बोरे पर लगने वाला उत्प्लावन बल का मान लोहे की अपेक्षा अधिक होगा। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि उत्प्लावन बल हमेशा बराबर होता है किसके वस्तु द्वारा विस्थापित तरल, चाहे वो गैसीय फॉर्म में हो, द्रव के फॉर्म में हो, इसके भार के। अधिक आयतन से अधिक तरल विस्थापित होगा। स्पष्टतः रुई के बोरे का वास्तविक भार लोहे की छड़ के भार से कैसा होगा बेटा? ज्यादा होगा। तो अपने दिमाग से लगा निकाल लो कि अगर आयरन है तो भाई उसका वेट ज़्यादा ही होगा, उसका भार ज़्यादा ही होगा। नहीं, एक जो 100 किलोग्राम का रुई का बोरा था और एक 100 किलोग्राम का लोहे की छड़ थी, दोनों का मास समान होने के बाद भी हमने देखा कि हमने क्या जाना कि किसका भार ज़्यादा होगा, सो वो रुई के बोरे का ज़्यादा निकला क्योंकि उसका आयतन कैसा था, ज़्यादा था। That's it, बस यही थे हमारे सारे क्वेश्चन। उम्मीद है कि आपको एक एक क्वेश्चन अच्छे से बन गया होगा। जिस भी क्वेश्चन में आपको थोड़ा सा भी डाउट हो बिल्कुल कमेंट ऐसा ऐसा करके आप पूछ सकते हो कि मैम इस क्वेश्चन का आंसर ये क्यों हुआ, क्या रीज़न था इसके पीछे, बिल्कुल आप पूछ लीजिएगा। बाकी वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना, हमारे प्यारे से चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलना। इसी के साथ साथ मैं आपको बताना चाहती हूँ कि आप मेरी क्लासेस यूट्यूब पे तो लाइव ले ही सकते हैं, एप्लीकेशन के थ्रू जुड़कर भी आप मेरे सेशंस अटेंड कर सकते हैं और वेबसाइट के थ्रू जुड़कर भी आप मेरी क्लासेस अटेंड कर सकते हैं। इसी के साथ साथ भाई हमारे ना मैग्नेट ब्रेन्स के अदर प्लेटफॉर्म्स भी हैं, जैसे फेसबुक है, इंस्टाग्राम, ट्विटर, टेलीग्राम, व्हाट्सएप, ये मैग्नेट ब्रेन्स के अदर प्लेटफॉर्म्स है जहां पर आप हमारी क्लासेस अटेंड कर सकते हैं, मतलब आप हमारी जो शॉर्ट्स होती हैं, जो रील्स होती हैं वो देख सकते हैं। क्लासेस तो आपको YT पर, एप्लीकेशन पर और वेबसाइट के थ्रू मिलेगी।
ई नोट्स और ई बुक की लिंक कहाँ मिलने वाली है? सो ई नोट्स और ई बुक की लिंक आपको नीचे मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। और ये है हमारे हिंदी इंग्लिश मीडियम के टॉप कोर्सेज, जहाँ CBSE board, Delhi board, Bihar board, UP board, MP board, Rajasthan board, Vedic maths, crash course, spoken English, ये सब करवाते हैं हम कवर। सो अब मिलेंगे हम हमारे नेक्स्ट सेशन में, जहां पर मैं आपको करवाने वाली हूं अब हमारे NCERT solution. सो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you class.